रेड सब्सक्राइब बटन को दबाकर सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और नोटिफिकेशन के लिए दबाएं बेल आइकन।
फरीदाबाद के गांव झारसैंतली में छोटी कुटी मंदिर पर भागवत सप्ताह का आयोजन किया जा रहा है, जिसको लेकर गांव झारसैंतली में कलश यात्रा निकाली गई। इस कलश यात्रा में गांव के अनेक श्रद्धालुओं ने भाग लिया, जिसमें काफी संख्या में औरतों के साथ लड़कियों ने अपने सर पर कलश उठाकर गांव की परिक्रमा की।
भागवत कथा का हिंदू समाज में बहुत महत्व है। माना जाता है कि इस कथा के सुनने से लोगों को जहां आत्मशांति प्राप्त होती है, वहीं व्यक्ति का चरित्र भी निर्माण होता है। जिस उद्देश्य से भागवत कथा का पाठ पूरे भारतवर्ष में बड़ी श्रद्धा से किया जाता है, जिसको लेकर बल्लभगढ़ के निकटवर्ती गांव झारसैंतली के छोटी कुटी मंदिर पर भागवत सप्ताह का शुभारंभ किया गया और कलश यात्रा निकाली गई। इस कथा का आयोजन मंदिर के पागल बाबा और गांव के गणमान्य लोगों के सहयोग से प्रतिवर्ष किया जाता है और गांव के अनेक सामाजिक लोग इस आयोजन का हिस्सा बनते हैं। इस कथा के आयोजन का उद्देश्य गांव में सुख शांति के साथ साथ गांव के भाईचारे को भी बनाए रखना भी है। वहीं कथावाचक श्री सतीशानंद जी महाराज ने कलश यात्रा का महत्व बताते हुए कहा कि गांव की परिक्रमा का उद्देश्य गांव को बुरे प्रकोप से बचाया जा सके और गांव में सुख समृद्धि का वास हो और कथा सुनने से आत्म शांति प्राप्त हो।
कलश की मान्यता ये है कि सभी साधु संत मिलकर के नगर की फेरी करते हैं। सभी के सर पर कलश रखा जाता है। कलश लेकर के गांव में भ्रमण करते हैं। भ्रमण इसलिए किया जाता है कि गांव में कोई भी विघ्न न हो, 7 दिन कथा में कोई विघ्न ना आए, इसलिए सभी माताएं भगवान से प्रार्थना करती हुई, संत लोग प्रार्थना करते हुए कलश लेकर के नगर फेरी करते हैं।
तो सप्ताह भागवत सप्ताह का आयोजन किया जा रहा है, तो क्या
ये वार्षिक कार्यक्रम होता है हमारे यहाँ।
जी, तो
ये हमारे यहाँ जो वार्षिक कार्यक्रम होता है छोटी कुटी पर यहाँ पर, उसके विषय में ये जो वार्षिक कार्यक्रम होता है, ये वार्षिक कार्यक्रम हमारा क्या नाम है इसी महीने में हर साल होता है। वैसे तो 10 दिन पहले 20 दिन पहले होना था, किसी कारणवश कथा रुक गई थी और इसलिए अब ये लौंद में हो रहा है कार्यक्रम।
जैसे भागवत कथा सुनने से लोगों को क्या प्राप्त होता है कि
भागवत कथा सुनने से आदमी का मन पवित्र होता है, आत्मा पवित्र होती है और उसमें कथा में जो भी उसको और शब्द ऐसे मिल जाएं जो सारे जीवन का उद्धार कर दे। कुछ शब्द ऐसे आ जाते हैं कथाओं में, ऐसे शब्द होते हैं जो कथा में सारे जीवन का उद्धार कर देते हैं, जिनको ग्रहण कर लिया जाए।
आत्म शांति तो मिलती है, साथ में ये जो शिक्षा है, क्या शिक्षा उनको प्राप्त होती है?
ये वो शिक्षा है, इस शिक्षा से हमें परमात्मा की प्राप्ति होती है, धन यश वैभव की प्राप्ति होती है, संसार में सारी व्यवस्थाएं हमें फुल तरीके से प्राप्त हो जाती हैं।